आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे जीटी इंफ्रा स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को अगर टेक्निकल ही देखेंगे तो लगभग पचहत्तर प्रतिशत तक की डिलीवरी कंटिन्यूअस इस स्टॉक में भाई गाते हुए दिख रही है और ये स्टॉक टोटली एक सौ एक रुपया और पचपन पैसे के आसपास के प्राइस पर स्टॉक होते हुए दिख रहा है। ओवरऑल अगर लास्ट थ्री मंथ के डाटा को निकालें आप इसे स्टॉक में तो आप पाएँगे कि इसका एवरेज वॉल्यूम लगभग पाँच करोड़ के आसपास का रहा है और जो हाईएस्ट वॉल्यूम इस स्टॉक में है वो चौदह पंद्रह करोड़ के आसपास का रहा है, जो पाँच अप्रैल के आसपास का है। पिछले थ्री मंथ में इसे स्टॉक का लो प्राइस एक रुपया और चालीस पैसे और हाँ एक रुपया और नब्बे पैसे के आसपास का रहा है। थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन से स्टॉक में आते हुए दिख रहा है। ये कंसोलेशन पिछले लगभग वन वीक से हैं और पिछले थ्री मंथ में स्टॉक में लगभग तीस प्रतिशत का करेक्शन दिखा है। अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो पोजीशन बनाए रखें। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इस प्राइस पे स्मॉल क्वांटिटी भी कर सकते हैं या फिर आपको मोमेंटम चाहिए तो एक रुपया और पैंसठ पैसे के ऊपर बाइक की रिकमेंडेशन रहेंगी। क्योंकि फंडामेंटलिस्ट रॉ स्टॉक नहीं है, इसलिए होली क्वांटिटी लेने की गलती नहीं करें। क्वांटिटी इतना ही ले, जिसके रिस्क को आपसे कह सकते हैं, क्योंकि 5G को लेकर के हमने देखा कि अजब सीएल का एक न्यूज़ स्टैंड होते हुए दिख रहा है। साथ में वोडा और एयरटेल जैसे स्टॉक्स में भी आपको तेजी देखने को मिल सकती है। शो टू मीडियम टर्म को लेकर के जिस प्रकार से हमने ट्राई की तरफ से स्पेक्ट्रम के डिस्काउंट को लेकर के न्यूज ट्रेंड हुआ था। साथ में मैं आपको एक स्टॉक रिकमेंड कर दूं। ACE action construction equipment continue debt कम करते हुए दिख रही है, लगभग नहीं के बराबर डेट है। रिजर्व कंटिन्यूस बढ़ते दिख रहा है और कंपनी फंडामेंटल इंप्रूव करते हुए दिख रही है। Return on capital employed around 20 के आसपास का है, बुक वैल्यू इकसठ का है। रिटर्न ऑन इक्विटी लगभग 16 प्रतिशत के आसपास का है। इस समय स्टॉक का प्रयास तेईस लाख नौ हजार दो सौ चालीस के आसपास का है। आज इस स्टॉक में दो सौ बावन तक यहाँ इस बनाए। हालांकि हमारी बाइक बहुत लोअर लेवल की है, लेकिन अगेन इस स्टॉक को दो सौ बावन के आसपास के प्राइस पे अगर जाए या उसके ऊपर क्लोजिंग लगे तो इसे स्टॉक में शानदार अपडेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस समय स्टॉक में दो सौ अट्ठाईस तीस के स्टॉप लॉस को लगा करके इस स्टॉक में दो सौ नब्बे तीन सौ तक का टारगेट दिख सकता है। उनकी एक चीज़ याद रखें कि भाई आपको जो भी करना है जब 248 के ऊपर का क्लोजिंग हो, नहीं तो अगेन ये स्टॉक 222-25 तक के लेवल को टच टेस्ट कर सकता है और अगर वो लेवल बाइक के लिए मिले तो शुरली एक बाइक अपॉर्चुनिटी है और शुरली स्टॉप।